हेलो बच्चों, this is MANOJ NAYAK from NEET One online classes and physics concept Gwalior. बच्चों, electric flux through cube ये एक छोटा सा टॉपिक है। जब आप इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ते हैं, गॉस थ्योरम की बात करते हैं, वहां पर इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं कि कोई क्यूब है, उसके कॉर्नर पर या उसके किसी साइड पर या किसी फेस पर कहीं पर कोई एक चार्ज प्लेस कर दें, flux associated with this cube and flux associated with each face of the cube कितना होगा, ये फाइंड करने को कई बार, अ, क्वेश्चंस आते हैं। तो बहुत अच्छे क्वेश्चंस होते हैं बच्चों, इनको सॉल्व करने के लिए एक सिंपल सी ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। तो ये सारे क्वेश्चंस आप देखते चलिए, इस ट्रिक से आप कभी भी इस तरह के क्वेश्चंस भूलेंगे नहीं, राइट। तो पूरा देखिए इस वीडियो को। चलिए देखते हैं, एक क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि, अ, एक क्यूब आप देख रहे हैं, अगर आपको ये कहा जाए कि एक कोई चार्ज को इस क्यूब के बिल्कुल अंदर रख दूं, मैं यहां कहीं सेंटर पर इसके अंदर एक चार्ज रख दूं, और ये पूछा जाए कि इस पूरे क्यूब से कितना फ्लक्स एसोसिएटेड होगा, ओके। तो गॉस थ्योरम ये कहती है, ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। गॉस थ्योरम ये कहती है कि किसी चार्ज से किसी चार्ज से निकलने वाला जो फ्लक्स है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, वो हमें फाइंड करना है। तो उसको पहले तो सभी तरफ से उसको कवर कर लीजिए, एक क्लोज सरफेस बना लीजिए, उसको हम गॉसियन सरफेस कहते हैं। उस क्लोज सरफेस से निकलने वाला जो फ्लक्स होता है वो आपको मालूम है कि उसके अंदर जितना चार्ज प्रेजेंट है उसका one upon epsilon zero times होता है। तो ये तो ऐसा दिख रहा है कि चार्ज को इस क्यूब के अंदर अगर रख दिया जाए तो आप देखेंगे इसकी सिक्स फेसेस हैं और ये चार्ज इस सिक्स सरफेसेस से घिरा हुआ है, मींस गॉसियन सरफेस बन गई, क्लोज सरफेस बन गई, और ये उस क्लोज सरफेस के अंदर क्यू चार्ज है। तो इस क्यूब से एसोसिएटेड फ्लक्स कितना होगा? बिल्कुल सही है, आपने सोचा क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो, ठीक है। अब इसी में ये बच्चों एक दूसरा क्वेश्चन बनता है कि जो इसकी फेसेस हैं, ये फेसेस हैं, सिक्स फेसेस होती हैं, तो flux associated with each face कितना होगा, flux associated with each face. तो अंदर जो चार्ज रखा हुआ है उसके कारण टोटल फ्लक्स कितना निकल रहा है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। तो ईच फेस से कितना एसोसिएटेड होगा, सिंपल है, सिक्स फेसेस हैं तो सिक्स पार्ट में बढ़ जाएगा। तो एक फेस से कितना निकलेगा, एक फेस से एसोसिएटेड होगा बच्चों क्यू अपॉन क्यू अपॉन कितना, सिक्स एप्सिलॉन जीरो, ठीक है। तो ये एक बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन हुआ। अब आगे बढ़ते हैं एक और टाइप के क्वेश्चन में बच्चों। ये हमारे पास एक, आ, क्यूब है और मैं यहां पर इस फेस के सेंटर पर यहां कोई चार्ज रख रहा हूं। ये चार्ज क्यू को मैंने एक फेस के सेंटर पर रख दिया, ध्यान देना। इस पूरे क्यूब से एसोसिएटेड फ्लक्स कितना होगा पहले ये फाइंड करें और फिर फाइंड करेंगे हम कि ईच फेस से कितना एसोसिएटेड होगा। तो इसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अभी ध्यान से देखना बच्चों, ये ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। यहां पर ये क्यू चार्ज रखा हुआ है, लेकिन क्या अभी ये किसी क्लोज सरफेस से कवर्ड है? नहीं है, क्योंकि ये जो क्यू चार्ज एक फेस के यहां पर रखा हुआ है तो इधर से तो कवर्ड दिख रहा है, लेकिन इस साइड से कवर्ड नहीं दिख रहा, अनकवर्ड है। तो उसको अनकवर्ड को आप कवर कर लो। कवर करने का तरीका क्या है कि गॉस ये सजेस्ट करते हैं कि जैसी सिमेट्री, सिमेट्रिकल यहां फेस है या कोई, अ, स्ट्रक्चर है, वैसा ही स्ट्रक्चर आप और ले लें और उसको इससे चिपका दें, तो ये जो क्यू है, ये क्यू चार्ज उन दोनों स्ट्रक्चर के बीच में कहीं आ जाएगा, तो ये ऑल अराउंड से ये, अ, कवर्ड हो जाएगा, सरफेस क्लोज बन जाएगी। ठीक है, तो एक काम करते हैं, ये क्यूब है तो क्यूब ही अज्यूम कर लेते हैं। तो ये मैंने क्यूब यहां पर ये अज्यूम कर लिया है। इस क्यूब को अगर मैं इस क्यूब के साथ चिपका दूं तो ये जो बीच में ये चार्ज रखा हुआ है वो इस स्ट्रक्चर के, बड़े से स्ट्रक्चर के सेंटर पर कहीं बीच में आ जाएगा। इस होल स्ट्रक्चर से निकलने वाला फ्लक्स क्या होगा बच्चों? गॉस ये कहते हैं one upon epsilon zero times of Q. लेकिन ये जो रियल क्यूब है, इस रियल क्यूब से निकलने वाला फ्लक्स चाहिए हमें, तो इस क्यू चार्ज के कारण ये जो रियल क्यूब है इससे एसोसिएटेड फ्लक्स कितना होगा वो देखने के लिए हम देखेंगे कि ये रियल क्यूब इस बड़े से स्ट्रक्चर का कौन सा पार्ट है, तो हाफ पार्ट है, तो इसका मतलब इसके हिस्से में कितना फ्लक्स आएगा, ऑब्वियसली हाफ आएगा। तो टोटल था क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो, तो इसके हिस्से में कितना आया, Q upon two epsilon zero. Okay, तो चलिए इसको कवर करते हैं बच्चों। तो देखें हम यहां पर इसको मैं कवर कर रहा हूं, एक इसको यहां खिसका दिया तो ये जो चार्ज था वो बिल्कुल इसके अंदर आ गया, ठीक है ना, इसके ये इसके अंदर आ जाएगा, तो इसके अंदर आ गया चार्ज। तो इस पूरा सा बड़ा सा जो स्ट्रक्चर है उसमें एक तो रियल है और ये वाला जो हमने अज्यूम किया हुआ है, ये अज्यूम किया हुआ है, तो इस पूरे स्ट्रक्चर से निकलने वाला फ्लक्स तो क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। लेकिन क्वेश्चन ये है कि आप तो ये बताओ जो क्यूब था यहां पर, इस क्यूब, रियल क्यूब जो हमने रखा हुआ था, उस रियल क्यूब से निकलने वाला फ्लक्स कितना होगा? तो ऑब्वियसली Q upon two epsilon naught होना चाहिए बच्चों। क्यों? क्योंकि ये रियल क्यूब तो इस बड़े से स्ट्रक्चर का हाफ पार्ट है, तो इसके हिस्से में फ्लक्स भी हाफ ही आएगा। ओके, एक क्वेश्चन ये हो गया बच्चों। सेकंड क्वेश्चन इसी में बच्चों एक क्वेश्चन और बनता है। ये चार्ज हमारे पास रखा हुआ है क्यू सेंटर पर, ठीक है, एक फेस के सेंटर पर। यस बच्चों, एक क्वेश्चन और बनता है, जैसे यहां पर सेंटर पर, इस फेस के सेंटर पर कोई क्यू चार्ज रख दिया आपने और इस पूरे क्यूब से एसोसिएटेड फ्लक्स, तो ये तो आपने निकाल लिया बच्चों, कितना निकला, ये निकला अभी आपने देखा Q upon two epsilon naught, ठीक है। अब वो कहेगा कि इस जो पूरा क्यूब है उसके ईच फेस से कितना एसोसिएटेड है, तो हम क्या करेंगे, क्या सिक्स से इसमें भी डिवाइड करेंगे? नहीं, इसलिए नहीं करेंगे बच्चों क्योंकि यहां पर जो इधर से फ्लक्स निकलेगा क्यू चार्ज के कारण, वो जिस सरफेस पर ये क्यू चार्ज रखा हुआ है उस सरफेस से एसोसिएटेड फ्लक्स तो जीरो ही होगा। क्यों जीरो होगा, जरा चेक करें। एक छोटी सी ट्रिक है, कॉन्सेप्ट है छोटा सा, कि जैसे ये मैं एक कोई प्लेन मान लूं जिस प्लेन पर कोई चार्ज रखा हुआ है क्यू, तो अब जो क्यू चार्ज है वो तो ऑल अराउंड क्या करेगा, हर डायरेक्शन में फील्ड लाइंस प्रोड्यूस करेगा। अब वो फील्ड लाइंस इसके आसपास जो बहुत सारे फेसेस होंगे उन फेसेस के अंदर कट होकर के जाएंगे, ठीक है। तो फ्लक्स की डेफिनेशन में आप ये समझते हैं कि कोई फील्ड लाइंस किसी पर, किसी सरफेस के परपेंडिकुलर निकल रही है तो वो नंबर ऑफ लाइंस जो परपेंडिकुलर उस सरफेस से निकलती हैं वही नंबर ऑफ लाइंस तो क्या होता है, electric flux associated this, uh, surface होता है, है ना, है ना। तो अब आप बताओ इस क्यू के कारण इस प्लेन से कोई लाइंस परपेंडिकुलर निकलती हैं क्या? जिस सरफेस पर ये क्यू चार्ज खुद रखा हुआ है उससे एसोसिएटेड जो लाइंस होंगी वो सारी की सारी इसी प्लेन में ही होंगी। इसका मतलब कि इस प्लेन से एसोसिएटेड कोई भी फ्लक्स नहीं होगा इस चार्ज के कारण, राइट। लेकिन ये चार्ज के कारण और जो लाइंस निकल रही हैं बहुत सारी, वो और सरफेसेस के अंदर कट होकर के जा रही हैं, वो किसी एंगल पर कट हो रही हैं, ठीक है। जरूरी नहीं है कि 90 से हो, जब किसी एंगल पर कट होंगी तो उनके हम कंपोनेंट कर सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर होती है। एक कंपोनेंट हो जाएगा परपेंडिकुलर टू द प्लेन, वो फ्लक्स में पार्ट करेगा, और एक कंपोनेंट हो जाएगा पैरेलल टू द प्लेन, और जो component parallel to the plane होगा उसको हम छोड़ देंगे, ठीक है। तो यहां पर अगर आप इतना छोटा सा ध्यान रख लें कि ये जो ये ट्रिक ध्यान रख लें कि जहां पर ये कोई चार्ज रखा हुआ है जिस सरफेस पर, उस सरफेस से एसोसिएटेड फ्लक्स जीरो होता है, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को याद रख लें। तो अब बताइए बाकी के कितने सरफेसेस बचे, कितने फेस बचे? यस, बिल्कुल सही है, 5 फेस बचे। तो जो 5 फेस बचे उस 5 फेसेस से इक्वली ये फ्लक्स डिवाइड हो जाएगा। कितना वाला? ये जो Q upon two epsilon zero है इसको 5 फेसेस में आप और डिवाइड कर दीजिए, तो फ्लक्स थ्रू ईच फेस कितना होगा? ये होगा बच्चों Q upon two epsilon naught का 1 बाय 5 टाइम्स, राइट। तो हमारा आंसर आ गया, आप देखेंगे 1 upon ten Q upon epsilon naught, right. तो flux associated with each face will be Q upon 10 epsilon naught and flux associated with cube, whole cube is Q upon 2 epsilon naught. कब? When the particle, charge particle is placed at the center of face, one of the face. Okay? एक और क्वेश्चन देखें बच्चों, ये भी बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
इसकी भी बहुत सिंपल ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। If charge Q is placed at the mid point of side of cube, ये आपको क्यूब दे दिया, इसकी एक साइड पर, यहां कहीं पर, इसके सेंटर पर, इस साइड के सेंटर पर, मतलब इस साइड के मिड पॉइंट पर कोई हम चार्ज रख देते हैं, ठीक है। तो अब फिर से वही दो क्वेश्चन बनते हैं इसमें कि flux associated with this cube and flux associated with this, uh, with each face of this cube. Okay, तो जरा सोचो, यहां इस सेंटर पर, मींस इस साइड के सेंटर पर, इस साइड के मिड पॉइंट पर चार्ज रखा हुआ है, यहां चार्ज रखा हुआ है, तो अभी क्या ये कवर्ड है गॉसियन सरफेस से? नहीं है। जब कवर्ड नहीं है तो गॉस क्या कहते हैं, इसको इमेजिनरी, अ, स्ट्रक्चर से कवर्ड करो। तो एक काम करते हैं, सिमेट्री के लिए क्यूब है तो क्यूब से ही कवर्ड करेंगे। ओके, तो हम एक क्यूब ये जो यहां पर रखा हुआ है, इस क्यूब को मैं यहां चिपका देता हूं इससे। देखो ये क्यू चार्ज यहां सेंटर पे आया और ये वाला जो क्यूब है ना, ये वाला जो क्यूब दिख रहा है आपको, इस क्यूब को मैं यहां लाके ऐसे लगा दिया, राइट। तो अभी ये जो चार्ज है वो यहां आ जाएगा अभी भी, लेकिन ये बाहर से दिख रहा है, मतलब बाहर से कवर्ड नहीं, अनकवर्ड है, पीछे से तो कवर्ड हो गया। तो अब ये जो दो क्यूब यहां पर बने हुए रखे हुए हैं, इनको भी मैं क्या करता हूं बच्चों, अ, ऐसे ही सिमेट्री से यहां लाता हूं एक, और इस वाले क्यूब को यहां ले आया। ध्यान देना बच्चों, जैसे ही मैं यहां ले आऊंगा तो वो जो चार्ज है वो कहां हो गया होगा, उसके अंदर चला गया होगा, सेंटर पे आ गया होगा कहीं, ठीक है। तो इस बड़े से स्ट्रक्चर के सेंटर पर वो चार्ज आ गया होगा। इसका मतलब ये हुआ कि अब वो चार्ज इस पूरे स्ट्रक्चर से कवर्ड हो गया, इस पूरे सरफेस से कवर्ड हो गया। इस पूरे सरफेस से, जिसको हम गॉसियन सरफेस कहेंगे, उस गॉसियन सरफेस से निकलने वाला फ्लक्स क्या होगा, सिंपल सी बात है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होगा। लेकिन ये वाला जो क्यूब है जिससे एसोसिएटेड फ्लक्स निकालना है, बाकी के तीन तो क्या है, बाकी के तीन तो इमेजिनरी हैं, हमने अज्यूम किए हैं, अज्यूम्ड क्यूब है, और वो रियल क्यूब है। तो उस रियल क्यूब से एसोसिएटेड फ्लक्स कितना होगा, यही तो पूछा है। तो आप बताइए वो रियल क्यूब इस बड़े से जो स्ट्रक्चर है उसका कौन सा पार्ट है? बिल्कुल सही, फोर्थ पार्ट है। इसका मतलब जो टोटल फ्लक्स होता है इस पूरे स्ट्रक्चर से निकलने वाला, मतलब जो चार्ज बनाएगा flux, total flux Q upon epsilon zero, वही तो बनाता है। उसका कौन सा हिस्सा उसके इसमें आएगा, उसके हिस्से में आएगा, वो आएगा क्यू बाई फोर, राइट। तो यहां हम लिख सकते हैं बच्चों, flux associated with cube will be Q upon 4 epsilon 0। ध्यान दीजिएगा, 4 मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि इस पूरे स्ट्रक्चर से निकलने वाला flux Q upon epsilon 0 होगा, क्योंकि बच्चों चार्ज, पॉइंट चार्ज की नेचर है, पॉइंट चार्ज अपने ऑल अराउंड कितना फ्लक्स निकालेगा, जितना उसके चार्ज का मैग्नीट्यूड है। तो मैग्नीट्यूड कितना है क्यू, तो क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट ये तो निकालता ही है, बस अब उसको कवर कर दीजिए गॉसियन सरफेस से, तो वही जो निकलने वाला फ्लक्स है वो उस, अ, गॉसियन सरफेस से एसोसिएटेड हो जाता है और कुछ नहीं, ठीक है ना। अच्छा, इसी में फिर बच्चों one upon sixteen Q upon epsilon naught, right. तो इस तरह से हमने ये किया। एक और क्वेश्चन देखें बच्चों, ऐसा ही है। ये मेरे पास एक क्यूब है, ठीक है, और क्यूब के यहां एक कॉर्नर पर मैं चार्ज रख रहा हूं। If the charge is placed at one of the corners of cube, यहां कॉर्नर पर चार्ज रखा हुआ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सीबीएसई ट्वेल्थ में भी पूछा गया है और नीट में तो बहुत पूछे जाते ही ऐसे। तो यहां पर एक चार्ज रख दिया है कॉर्नर पर। अब मुझे बताना है flux associated with this whole cube and flux associated with each face of this cube. तो इसके लिए क्या करेंगे बच्चों, फिर से वही गॉसियन थ्योरम अप्लाई करने के लिए हमें इस चार्ज क्यू को कवर करना पड़ेगा, घेर कर, घेरना पड़ेगा। सिमेट्री से एक क्यूब लेके आता हूं मैं, ये वाला क्यूब यहां फंसा दिया, ठीक है। तो आप देखेंगे अभी भी ये ऊपर से दिख रहा है, क्यूब दिख रहा है ना, ये चार्ज दिख रहा है ना। अब मैं दो क्यूब और यहां लगा देता हूं, ऐसे एक यहां लगा दिया बच्चों, एक यहां लगा दिया। अब आप देखोगे कि अभी नीचे से तो ये पूरा कवर हो गया, ऊपर से कवर नहीं हुआ है। और सिमेट्री बनानी है, ध्यान देना, आप ये सोचो कि एक क्यूब इसके ऊपर रख दो तो फिर सिमेट्री नहीं बनेगी। तो सिमेट्री बनाने के लिए जिस, जैसे चार नीचे क्यूब हैं वैसे ही चार और इस पे आप लगा दीजिए, राइट। और ये ध्यान देना, ये वाला हमारा रियल क्यूब है, इससे एसोसिएटेड फ्लक्स निकालना है। बाकी के जो येलो कलर से दिख रहे हैं वो सब अज्यूम्ड है, हमने अज्यूम किए हैं। तो अब सिमेट्री बनाने के लिए जिससे कि ये जो क्यू चार्ज है बिल्कुल सेंटर पर आ जाए और एक बड़ा सा स्ट्रक्चर बन जाए, उसके सेंटर पर ये क्यू चार्ज आ जाए, तो चार हमें ये जो क्यूब हैं ऊपर से ऐसे चिपकाने पड़ेंगे। तो एक बड़ा सा एट क्यूब का स्ट्रक्चर बन गया। कितना बन गया बच्चों, एट क्यूब का। और एट क्यूब में जो एक जो हमारे पास एक और था वो क्या था, इट, इस एट क्यूब में ही एक हमारा रियल क्यूब था। अच्छा, जो सेंटर पर अब फंस गया है चार्ज, उससे के कारण इस पूरा जो बड़ा स्ट्रक्चर बना एट क्यूब का, उसके पूरे सरफेस से निकलने वाला फ्लक्स क्या होगा, बिल्कुल सही है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, वो तो कभी चेंज होता नहीं है, वो तो चार्ज पर डिपेंड करता है। लेकिन जो रियल क्यूब था वो इस बड़े से स्ट्रक्चर का कौन सा पार्ट है, आप कहेंगे वो तो वन बाई एट्थ पार्ट है, बिल्कुल सही। तो उससे निकलने वाला फ्लक्स क्या होगा, वही तो निकालना था हमें। तो फ्लक्स थ्रू क्यूब कितना हुआ, Q upon eight epsilon zero, right. तो फ्लक्स थ्रू ईच फेस कितना होगा बच्चों, अब ईच फेस की बात करें तो ईच फेस की बात करें तो फिर से इसको खोल लेते हैं। ये खोल लिया मैंने, यहां पर चार्ज रखा हुआ था बच्चों, ध्यान देना, राइट। अब हमें निकालना है फ्लक्स थ्रू ईच फेस, तो इस क्यूब से कितना निकलेगा वो तो हम अभी देख चुके, वो हमने देखा Q upon eight epsilon zero आया, क्योंकि ये जो क्यू था वो इन सभी क्यूब का, इस बड़े से स्ट्रक्चर का एट्थ पार्ट था, राइट। तो अब फिर से ईच फेस से निकालने के लिए हम क्या तरीका अपनाएंगे बच्चों? ईच फेस से निकालने के लिए बहुत सिंपल तरीका है, फिर बहुत सिंपल ट्रिक है, और वो ट्रिक ये है कि यहां पे जो क्यू चार्ज रखा हुआ है वो सोचिए कितने फेसेस के कांटेक्ट में है, डायरेक्ट कांटेक्ट में है, या कितने फेसेस में कॉमन है। तो ये क्यू चार्ज आप जरा ऑब्जर्व करेंगे तो देखेंगे ये फर्स्ट फेज में कॉमन है, सेकंड फेज में कॉमन है और थर्ड, ये तीन फेज में कॉमन है। देखो ये जो कॉर्नर है, ये कॉर्नर इन तीनों का ही तो कॉमन हिस्सा है। इसका मतलब ये क्यू चार्ज जो यहां पर रखा हुआ है इस कॉर्नर पर, वो इसमें भी माना जाएगा, इसमें भी माना जाएगा और इसमें भी माना जाएगा, मतलब तीन फेसेस में ये माना जाएगा। तो इसका मतलब इन तीन फेसेस से निकलने वाला तो फ्लक्स क्या हो गया, जीरो, बाकी के तीन बचे, तो उन तीन फेस में और आप डिवाइड कर दो, तो इसका मतलब ये जो क्यूब से निकलने वाला, क्यूब से एसोसिएटेड फ्लक्स था, उसको हम थ्री पार्ट में और डिवाइड कर देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा one by three times of Q upon eight epsilon zero, that is Q upon twenty four epsilon zero, right. तो अगर कॉर्नर पर रखा हो तो ईच फेस से एसोसिएटेड होता है बच्चों Q upon twenty four epsilon zero, और होल क्यूब से होता है Q upon eight epsilon zero. तो ये क्यूब के छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं जो कि अक्सर एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, पूछे जाते रहे हैं, और अक्सर बच्चे कई बार इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अब मेरे ख्याल से आप कंफ्यूज नहीं होंगे, इनको अच्छी तरीके से आप देख लीजिए। और ये मैंने छोटी सी ट्रिक्स बनाई हैं आपके लिए जिससे कि आप इनको सॉल्व कर पाए, राइट। तो पढ़ाई करते रहिए। Thank you.